क्या आप लोग भी मेरी तरह वोल्वरिन ए के ए ह्यूग जैकमैन के बहुत बड़े फैन हो और उनके वजह से आप लोग इस पर्टिकुलर वीडियो को भी क्लिक किया और उनके लिए ही आप लोग रेमिनेसेंस मूवी को भी देखना चाहते हो, तो आप लोग बिल्कुल सही जगह पे आए हो, क्योंकि मैं यहाँ पर बताऊंगा कि ये मूवी किस लेवल की और ये आपको क्यों देखनी चाहिए और क्यों नहीं देखनी चाहिए। चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का ये वीडियो। सबसे पहले मैं बता दूं कि इस मूवी को डायरेक्ट किया है लीजा जॉय, जो कि एक को क्रिएटर है वेस्ट वर्ल्ड सीरीज की। अगर आप लोगों ने वेस्ट वर्ल्ड भी नहीं देखा तो भाई आप लोगों का तो मैं क्या करूं, उसका मैंने रिव्यू किया था और उस रिव्यू को बहुत कम लोगों ने देखा था। तो जाओ पहले रिव्यू देखो, रिव्यू पसंद आएगा तो वेस्ट वर्ल्ड शो भी देखना, और वो शो देखने के बाद डेफिनेटली आप लोग इस पर्टिकुलर मूवी को चेकआउट करोगे, रेमिनिसेंस। खैर अब बात करेंगे प्लॉट की, जो कि स्टार्ट होता है मायामी से। मायामी पानी पे फ्लोट कर रहा है, यानी कि ये एक ऐसा फ्यूचरिस्टिक वर्ल्ड है, यानी कि हमारे आने वाले कल की कहानी है, जहाँ पर मायामी में फुल टू पानी भर गया, लेकिन जो इंसान है वो एक ऐसा जानवर है जो हर एक चीज़ में खुद को ढाल लेता है। तो इंसान अब भी वहाँ पर रह रहे हैं, लेकिन कभी ना कभी मायामी पूरी तरह से पानी में डूब जाएगा। खैर वो हमारा इस मूवी का कंसर्न नहीं है, क्योंकि वो तो क्लाइमेट चेंज की वजह से हुआ है। मेन मुद्दा ये है कि मायामी में हमें नजर आते हैं निक बैनिस्टर यानी कि ह्यूग जैकमैन, जो कि एक वेटरन है, और फिलहाल इनके पास एक ऐसी मशीन है जिस मशीन के थ्रू इंसान अपनी मेमोरी यानी कि अपने पास्ट में हुई कुछ ऐसे मोमेंट्स जो उसके लिए यादगार है, उसको वो फिर से मेंटली और फिजिकली जी सकता है। अब वो कैसे जी सकता है वो तो आप लोग इस मूवी में ही देख लेना। खैर अब कहानी में ट्विस्ट अब आता है जब निक के पास आती है मे यानी कि रेबेका फर्ग्यूसन, तो उसके बाद क्या ट्विस्ट एंड टर्न्स आते हैं ये सब कुछ जानने के लिए तो भाई जाओ मूवी देखो। खैर अगर मूवी के कॉन्सेप्ट की बात करूँगा तो यस, काफ़ी अलग कॉन्सेप्ट लगा, काफ़ी अच्छा कॉन्सेप्ट लगा, लेकिन बिलीवेबल नहीं लगा। क्योंकि फॉर एग्जांपल एक सीन के बारे में मैं डिस्कस करना चाहूँगा कि मैं यानी कि रेबेका फर्ग्यूसन अपनी चाबी यानी की भूल जाती है, तो वो निक के पास आती है और वो वो चाहती है कि निक पता लगा कि उसने अपनी चाबी कहाँ भूली है या चाबी घूम गई है। तो ऑब्वियसली यार वो जो मशीन है जिसके थ्रू निक ये, ये सारी चीज़ें करता है, लोगों को अपनी मेमोरी में फिर से भेजता है ताकि वो लोग जी सके। तो जब मेरे को ये याद ही नहीं है कि उसकी की कहाँ उसने घुमा दी या कहाँ उसने रख दी, तो उसकी मेमोरी में ये चीज़ कहाँ से आई? क्योंकि ऑब्वियसली यार हमारे मेमोरी में जो चीज़ होती है वही चीज़ हमको पता चलती है। तो अब निक भी तो इसकी मेमोरी से ही पता लगाएगा ना, तो जब इसकी मेमोरी में वो चीज़ है ही नहीं कि भाई चाबी उसने रखी का, तो वो मशीन कैसे पता लगाएगी? तो ये क्वेश्चन मुझे बहुत दिमाग में खुलबुल खुलबुल कर रहा था और मैं सोचा चलो आप लोगों के सामने शेयर करूँ। ये आप लोग जब मूवी देखोगे तो आप लोग मुझे इसके बारे में ज़रूर बताना कि वो मशीन ने कैसा पकड़ लिया कि इसने चाबी कहाँ रखी, जबकि इसको याद ही नहीं वो चीज़, क्योंकि ऑब्वियसली वो मशीन इसके मेमोरी से वो सारी चीज़ें लेगा ना, तो इसके मेमोरी में वो चीज़ नहीं है, मतलब वो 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 समझो मेरी बात को।
खैर उसके अलावा मूवी में कैरेक्टर्स की बात करूँ तो देखो यहाँ पर ज़्यादा कैरेक्टर्स तो है नहीं, लेकिन जितने भी उनको ठीक तरह से लिखा है, ज़्यादा अच्छी तरह से नहीं लिखा है, क्योंकि देखो यार निक और मे इन दोनों के बीच की लव स्टोरी बताई इस पूरी मूवी में, लेकिन कैरेक्टर्स को ज़्यादा डेप्थ में उनको डेवलप नहीं किया, बस आते बरफ पहली नज़र में प्यार बता दिया, प्यार के बाद वही जो जो चीज़ें हो जाती है, मतलब इतनी फास्ट में चीज़ें बताई है उन दोनों से रिलेटेड के ऑडियंस उनसे कनेक्ट ही नहीं हो पाती। एटलीस्ट मैं उन दोनों से कनेक्ट नहीं हो पा रहा था, क्योंकि उसके बाद जो जो चीज़ें उन दोनों के साथ होती है उससे पहले ऑडियंस उनसे कनेक्ट हो जाए, क्योंकि जब ऑडियंस उनसे कनेक्ट होगा ही नहीं तो उनका दर्द, उनकी खुशी, उनके बीच में जो चीज़ें हो रही है वो ऑडियंस महसूस कैसे कर पाएगा। तो यहाँ पर डायरेक्टर थोड़ा सा मेरे ख्याल से नहीं कर पाया जो चीज़ उनको करना चाहिए था। उसके अलावा जो ज़्यादा कैरेक्टर्स है नहीं। उसके अलावा मूवी में आपको कुछ मेन प्लॉट के अलावा सब प्लॉट्स भी देखने को मिलेंगे जो कि ठीक ठाक है यार, मतलब इतना ज़्यादा इंटरेस्टिंग नहीं था, लेकिन मूवी को ठीक तरह से आगे बढ़ा रहा था। लेकिन मेरे हिसाब से ये movie one hour fifty five minute का भी डिजर्व नहीं करती। I think one hour thirty minute होता तो वो ज़्यादा अच्छा होता। मूवी की सिनेमेटोग्राफी की बात करूँ तो यार वीएफएक्स लेवल बहुत अच्छा है, कहीं ना कहीं हमको इंसेप्शन मूवीज़ की याद दिलाता है, लेकिन फिर भी ठीक ठाक है। और वो जिस तरीके से देखो यही हॉलीवुड वालों की एक तारीफ करनी पड़ेगी कि वो लोग वीएफएक्स इतनी सफाई से करते हैं कि हमको ऐसा लगता है कि वाकई में मायामी में फुल टू पानी भर चुका है, और ये चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगी। उसके अलावा मूवी में लाइटिंग्स का यूज़ भी बहुत अच्छी तरह से किया और हर एक सीन को बहुत अच्छी तरह से शूट किया है। और अगर एक चीज़ ह्यूग जैकमैन की मैं आपको बता दूं जो मैं स्टार्टिंग में बोलना भूल गया कि एक ऐसा बंदा है जो हर एक कैरेक्टर में इतनी अच्छी तरह से घुल जाता है जैसे बस वो इसी कैरेक्टर के लिए बना हो। और यहाँ पर भी हम लोग जब ह्यूग जैकमैन को देखते हैं एज निक बैनिस्टर तो हम लोग भूल जाते हैं कि उन्होंने वॉल्वरिन किया है या इतने अच्छे अच्छे रोल्स किए, लेकिन फिर भी वो अपने हर एक रोल में मतलब पूरी तरह से सेट हो जाते हैं। और उनकी एक लास्ट मूवी थी जो मैंने रिव्यू किया था यार, जिसमें वो टीचर या प्रोफेसर बने थे यार, देखो मैं नाम भूल गया सीरियसली, क्या मूवी थी यार वो, मैं उसका भी रिव्यू किया, आप लोग जाओ ज़रूर चेक करना। तो ये बताता है कि ह्यूग जैकमैन किस लेवल के एक्टर है, किस लेवल के वर्सेटाइल एक्टर है, और इस मूवी में भी उन्होंने क्या गजब की एक्टिंग की है। रेबेका फर्गसन ने भी अपने हिस्से रोल को बहुत अच्छी तरह से निभाया। प्लस थैंडीवी न्यूटन जो कि हमें वेस्ट वर्ल्ड में भी नजर आई थी, जो वो उस, अ, डांस बार में काम करती थी, डांस बार था ना, क्या था ऑर्लियंस, हाँ डांस बार ही था यार, उसमें काम करती थी वो। तो उनका परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छा लगा। और कहीं ना कहीं यहाँ पर एक लव ट्रायंगल देखने को मिलेगा जो मतलब काफ़ी हद तक इंटरेस्टिंग था। और मतलब डायरेक्टर ने यहाँ पर ज़्यादा एक्सप्लोर नहीं किया, बट फिर भी एज एन ऑडियंस इतनी सारी मैंने मूवीज़ देखो तो अब तो मैं समझ गया कि वो डायरेक्टर वहाँ पर बताना क्या चाह रहा था, तो जो कि मुझे अच्छा लगा। ओवरऑल देखा जाए तो इस one time watch movie, it's a decent movie. मतलब जो ट्रेलर देखकर मैंने एक्सपेक्टेशन रखी थी कि भाई ये मूवी ऐसी होगी वैसी होगी, तो उस लेवल की नहीं थी। एक वर्ड में बोलूँ तो ये एक लव स्टोरी है जो मैक्सिमम ऑडियंस को शायद पसंद नहीं है, कुछ ऑडियंस को पसंद आ भी सकती है और कुछ न्यूट्रल होंगे कि यार ठीक है यार ओके ओके, और मैं बोलूँगा ये एक ओके मूवी है। तो अगर आप लोग चाहते हो ये लव स्टोरी देखना तो जाके ज़रूर देखना, लेकिन अगर आप लोग ज़्यादा एक्सपेक्टेशन रख के जा रहे हो तो यार डिसअपॉइंटमेंट हो सकती है। पेरेंटल गाइडेंस में इतना ही बोलूँगा, मूवी में आपको किसिंग सीन देखने को मिलेगा, एक स्टार्टिंग में है और एक एंड में है, और बीच में हल्की फुल्की है बस, ज़्यादा नहीं है।
तो ये चीज़ का ध्यान रखना। मैं इस पर्टिकुलर मूवी को रेटिंग दूंगा 6.5 आउट ऑफ 10। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ये आपको HBOMax में देखने को वीपीएन की हेल्प से। बाकी नेक्स्ट वीक यानी कि अगस्त 27 को ये थिएटर्स में रिलीज होगी और चांसेस ये है कि ये सिर्फ इंग्लिश में रिलीज होगी क्योंकि इसका हिंदी ट्रेलर मैंने देखा नहीं है। तो बस आप लोग खुद सेट कर लो। बस बाय, माफ करो।